Welcome friends, kitabkegyan में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग NCERT maths class 9 का चैप्टर 2 के question को सॉल्व करेंगे, जिसमें हम लोग एक्सरसाइज 2.3 को कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपके सामने एक्सरसाइज 2.3 है, जिसमें आपका टोटल 3 question है। इस पूरे एक्सरसाइज में टोटल 3 question ही है, तो हम लोग बारी बारी सबको सॉल्व करेंगे। पहला question दिया हुआ है फाइंड the remainder. क्या फाइंड करना है? रिमाइंडर फाइंड करना है। When x cube plus 3x square plus 3x plus 1 is divided by, और यहाँ पर कुछ इक्वेशन दिए गए हैं। तो बोला है कि जब ये इक्वेशन, जब ये पॉलिनोमियल इन सब इक्वेशन से डिवाइड होता है तो रिमाइंडर क्या बचता है। तो देखिए इसको सॉल्व कैसे करना है। तो हम लोग पहला question को सॉल्व करेंगे, question नंबर फर्स्ट को। तो आपको जो भी इक्वेशन दिया है उसको करना है आपको 0 से इक्वेट। तो यहाँ पर दिया हुआ x plus 1, तो हम लिखेंगे यहाँ पर x plus 1 equals to 0 लिख देंगे। यहाँ से निकालेंगे x का वैल्यू, तो हो जाएगा -1। अब हम क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन दिया हुआ है, मतलब जो पॉलिनोमियल दिया हुआ है, इसको हम मान लेंगे px। px हो गया, तो हम px में x के प्लेस पर क्या रख देंगे, -1 रख देंगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है आपका px is equal to x का क्यूब प्लस 3x का स्क्वायर प्लस 3x plus 1, यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ से मेरा वैल्यू आया है x equal to -1 आया है, तो यहाँ पर हम पुट कर देंगे x equal to -1। अब यहाँ पर हम क्या पुट किए हैं, x -1 put किए हैं, तो जहां जहां x लिखा है वहां वहां क्या हो जाएगा, -1 हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा -1 का क्यूब प्लस 3 इंटू -1 का स्क्वायर प्लस 3 इंटू -1 प्लस 1। तो यहां से हो गया -1 का क्यूब मतलब -1 प्लस 3 इंटू -1 का स्क्वायर, ये हो जाएगा 1 आपका, तो प्लस 3 इंटू 1 प्लस 3 हो गया। यहाँ पर प्लस 3 इंटू -1 -3 हो गया, और यहाँ पर ये प्लस 1 लिखा हुआ है। तो 1 से 1 कैंसिल, 3 से -3 कैंसिल, क्या बचा 0। तो ये आपका क्या है, आंसर है। और ये जो बचा हुआ है ये आपका क्या है, रिमाइंडर है। क्या फाइंड करना था यहाँ पर, यहाँ पर आपको रिमाइंडर फाइंड करना था, तो रिमाइंडर फाइंड हो गया है। तो ऐसे ही आपको हर question में लगाना है कॉन्सेप्ट। जैसे दूसरा दिया हुआ है x equals to -1/2, तो यहाँ से हो जाएगा x -1/2 is equals to 0, तो क्या हो गया x equals to 1/2 हो गया। अब हम क्या करेंगे, इस वैल्यू को px में पुट कर देंगे। तो यहाँ से आएगा आपका, ये question नंबर 2 है, तो यहाँ से हो गया आपका x cube मतलब 1/2 का क्यूब प्लस 3 इंटू 1/2 का स्क्वायर प्लस 3 इंटू 1/2 प्लस 1 हो गया। अब क्या करना है आपको, 1/8 मतलब 1/2 का क्यूब क्या होगा, 1/8 होगा, प्लस 3 इंटू 1/2 का स्क्वायर, तो क्या होता है 1/2 का स्क्वायर 4 होगा, सॉरी 1/4 होगा, तो 3/4 हो जाएगा यहाँ पर, प्लस 3 इंटू 1/2 3/2 और प्लस 1, इसको हम ऐड कर लेंगे। यहाँ पर हो गया LCM 8, तो यहाँ पर हो गया आपका 1, 4 2 जा 2 3 जा 6 हो गया, 2 4 जा 4 3 जा 12 और प्लस 1 यहाँ हो जाएगा 1, तो 1 8 जा 8 1 जा 8, ये हो गया आपका 12 8 20, 27/8 हो गया, ये आपका आंसर हो गया। तो यही क्या है, 27/8 है। ये question सेकंड का रिमाइंडर है। जब x minus 1/2 से हम लोग इस इक्वेशन को डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर आएगा, 27/8 रिमाइंडर आएगा। question थर्ड में क्या करेंगे, इसको हम लोग 0 से इक्वेट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपका आ गया x बराबर 0। अब क्या करेंगे हम लोग px में इस वैल्यू में क्या करेंगे, px बराबर, अब यहाँ क्या कर देंगे हम लोग p0 कर देंगे, तो ये हो जाएगा आपका x cube मतलब 0 का क्यूब 0 प्लस 3x का स्क्वायर मतलब 3 इंटू 0 0 प्लस 3x मतलब 0 और प्लस 1 हो गया। तो इसका आंसर क्या आ गया, 1 आ गया। तो ये आपका क्या है, ये आपका रिमाइंडर है। question नंबर 4 दिया हुआ है x plus pi, इसको हम लोग कर देंगे 0 से इक्वेट, तो ये हो जाएगा x is equal to minus pi के बराबर हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे question नंबर 4 कर रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर होगा p minus pi is equal to x का क्यूब मतलब माइनस पाई का क्यूब प्लस 3x का स्क्वायर मतलब माइनस पाई का स्क्वायर प्लस 3x मतलब 3 into minus pi plus 1। तो ये क्या हो गया, माइनस पाई क्यूब मतलब माइनस पाई का क्यूब ही होगा, 3 इंटू माइनस पाई का स्क्वायर मतलब प्लस 3 पाई का square plus 3 into minus pi मतलब माइनस 3 पाई और ये प्लस 1 हो गया। तो देखिए अभी आगे सॉल्व नहीं होगा, तो यही आपका आंसर हो गया। तो ये क्या है, ये रिमाइंडर है। जब हम लोग x plus pi से इस इक्वेशन को मतलब px को या फिर हम बोले पॉलिनोमियल को सॉल्व किए हैं तो ये रिमाइंडर बचा है। ठीक है, ये क्या है, ये रिमाइंडर बचा है। अब करेंगे हम लोग question नंबर 5 को। तो यहाँ पर हम लोग इसको 0 से इक्वेट करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 2x is equal to minus 5, यहाँ से हो गया x is equal to minus 5/2। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग पुट करेंगे x is equal to minus 5/2, तो ये हो गया p minus 5/2 is equal to x का क्यूब मतलब माइनस 5/2 का क्यूब हो गया प्लस 3x square मतलब प्लस 3 इंटू एक्स का स्क्वायर मतलब माइनस 5/2 का स्क्वायर प्लस 3x मतलब प्लस 3 इंटू माइनस 5/2 और प्लस 1। तो ये हो गया 5 25 25 बोले 5 125 माइनस 125 या फिर बोले माइनस 125 बाई 2 2 जा 4 2 जा 8 प्लस 25 बोले 3 75 और यहाँ पर हो गया 4, 5 3 15 और ये माइनस, तो हो गया आपका -15/2 हो गया और ये +1। तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपका -125/8 प्लस 75 इंटू 2 क्या होता है 150 होता है, तो 4 2 8 हो जाएगा। और ऐसे यहाँ पर 2 4 8 होता है, अगर हम दोनों में मल्टीप्लाई करते हैं इंटू 4 और इंटू 4 तो क्या हो जाएगा 15 4 60 हो जाएगा और 2 4 8 हो जाएगा और 1 को हम लिख सकते हैं 8/8। तो यहाँ से क्या हो गया आपका, तो यहाँ से क्या हो गया आपका 150 माइनस 125 बचेगा आपका 25/8 बचेगा, 25/8। और यहाँ से -60 प्लस 8 क्या हो जाएगा -52 हो जाएगा बाई 8। तो यहाँ से क्या आ जाएगा आपका -27/8 आ गया। यही क्या बचेगा, ये बचेगा आपका रिमाइंडर। यही इसका आंसर हो गया। चलिए करते हैं नेक्स्ट question हम लोग। तो question नंबर सेकंड दिया हुआ है, find the remainder when x cube minus x square plus 6x minus a is divided by x minus a। मतलब अगर हम इसको, इस पॉलिनोमियल को x minus ए से डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या आएगा। तो सेम question है जैसे पहला question था, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिए x minus ए को हम क्या करेंगे, इक्वेट करेंगे 0 से, तो यहाँ पर हो जाएगा x equals to a। अब इसको हम लोग पुट कर देंगे, इसका वैल्यू इसमें पुट कर देंगे, तो यहाँ पर हो गया पी ए हो गया और ये हो गया x का क्यूब मतलब a का क्यूब हो गया माइनस ए एक्स स्क्वायर मतलब माइनस ए के जगह a का स्क्वायर प्लस 6x मतलब 6a minus ए। बस इसको ब्रैकेट ओपन कर लेंगे तो ये हो गया आपका a cube minus a cube plus 6a minus a, इससे ये कैंसिल हो गया, 6a minus ए बचेगा आपका 5a। ये आपका क्या हो गया आंसर हो गया question नंबर सेकंड का। question नंबर थर्ड दिया हुआ है, check whether 7 plus 3x is a factor of 3x cube plus 7x। देखिए आपको जब भी फैक्टर पूछेगा आपको क्या करना है, जिससे डिवाइड करना है, तो यहाँ पर किससे डिवाइड करना है, इससे डिवाइड करना है। ये क्या है, ये डिवाइजर है और ये क्या है, यहाँ पर ये डिवाइडेंड है। तो जब भी आपको फैक्टर पूछे तो आपको करना क्या है, आपको डिवाइड करना है, और अगर डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर में जीरो बचता है तो ही आपका फैक्टर कहलाएगा। अगर जीरो नहीं बचता है रिमाइंडर में तो आपका फैक्टर नहीं कहलाएगा। तो यहाँ से क्या हो गया आपका 7 plus 3x is equal to 0, ये हो गया आपका 3x is equal to -7, x is equal to क्या होगा -7/3। अब क्या करेंगे हम लोग, इस वैल्यू को इसमें पुट कर देंगे। मान लीजिए px है तो ये क्या हो गया px is equal to 3x cube plus 7x। तो यहाँ पर हो गया px, x के जगह हम लोग दिए -7/3, -7/3, तो ये क्या हो गया 3x cube मतलब 3 इंटू एक्स क्यूब, x क्या है -7/3 है तो -7/3 का क्यूब प्लस 7x मतलब 7 इंटू -7/3।
तो यहाँ से हो गया आपका 3 इंटू 7 7 जो 49 into 7, 49 into minus 7 by 3 3 9 3 27, 27 ये इतना हो गया, प्लस 7 7 49, ये हो जाएगा माइनस 49 बाई 3। अब यहाँ से इसको हम काट देंगे, 3 9 जा 27, तो ये हो गया आपका 49 इंटू 7, यहाँ पर हो जाएगा आपका 343 और ये वाला माइनस बाई 9 प्लस यहाँ पर माइनस हो जाएगा माइनस 49 बाई 3, LCM हो गया 9 आपका, तो माइनस 343 माइनस 3 3 जा 9, 3 इंटू 49 147, तो ये हो जाएगा आपका सम, माइनस माइनस क्या होगा प्लस हो जाएगा, तो ये हो गया आपका माइनस 490 बाई 9। तो यहाँ पर रिमाइंडर बचा आपका माइनस 490 बाई 9। अच्छा यहाँ क्या बोला था, यहाँ बोला था फैक्टर निकालने को। अब हमने बताया था आपको कि अगर लास्ट में रिमाइंडर 0 आ जाए तभी वो फैक्टर कहलाएगा, लेकिन लास्ट में यहाँ पर रिमाइंडर तो 0 नहीं आया है, तो इसका मतलब जो 7 प्लस 3x है वो क्या है, इसका फैक्टर नहीं है, मतलब 3x cube plus 7x का फैक्टर नहीं है, ये इसका आंसर है। तो आप आंसर में क्या लिखेंगे कि 7 plus 3x is not a factor of 3x cube plus 7x, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए, और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।